धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। एक बड़ी खबर आ रही है असम से। जी हां, उसी असम से जहां के मुख्यमंत्री हैं हेमंतो बिस्वा शर्मा और अपने भड़काऊ बयानों के चलते हिंदी भाषी क्षेत्र के भाजपाइयों को पीछे छोड़ने की होड़ में लगे हुए हैं। आप जानते ही हैं, ये कहना कुछ गलत नहीं है कि जो जितना बड़ा दंगाई वो उतना बड़ा भाजपाई। पहले एक जमाना था भाजपा के हिंदी भाषी क्षेत्र के नेता ही बड़े बड़े दंगाई बयान दिया करते थे, भड़काऊ बयान दिया करते थे, नफरत वाले बयान दिया करते थे। लेकिन अब नरेंद्र मोदी के सत्ता में आ जाने के बाद से पिछले आठ साल के दौरान अगर आप अध्ययन करेंगे तो अभी हिजाब वाला मामला ले लीजिए, कहां से उठा? कर्नाटक से। मदरसों पे बैन लगाने की बात कहां से उठी थी? असम से। तो जो गैर हिंदी भाषी क्षेत्र हैं जहां पे भाजपा की सत्ता है, वहां के नेता भी बहुत बड़े दंगाई यानी बहुत बड़े भाजपाई बनने की होड़ में लगे हुए हैं। ऐसे ही एक दंगाई और भड़काऊ बयान देने के मामले में असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा के खिलाफ अदालत के आदेश पर एफआईआर दर्ज की गई है। जी हां, हेमंतो बिस्वा शर्मा के खिलाफ अदालत के आदेश पर एफआईआर दर्ज की गई है और अदालत ने आदेश देते हुए पुलिस को भी फटकार लगाई है। पहला सवाल आपके जहन में ये आ सकता है कि ये एफआईआर किस मामले को लेकर दर्ज की गई है और किसने दर्ज करवाई है। दूसरा सवाल आपके जहन में ये आ सकता है कि हेमंत बिस्वा शर्मा के खिलाफ क्या पहले भी कोई एफआईआर दर्ज की गई है और वो एफआईआर किन मामलों में दर्ज की गई हैं। तो विस्तार से पूरी खबर दो हिस्से में आपके सामने रखने जा रहा हूं। चलते हैं खबर के पहले हिस्से की तरफ। खबर के पहले हिस्से में ये ताज़ा खबरें आपके सामने रख देता हूं। यहां छपी खबरों के मुताबिक बताया गया है कि गुवाहाटी की एक स्थानीय अदालत ने आदेश जारी किया है दिसपुर पुलिस को कि वह एफआईआर दर्ज करे असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा के खिलाफ और फटकार लगाई कि आखिर बगैर जांच किए ईमानदारी से कोई जांच कैसे की जा सकती है। यानी अदालत कह रही है साफ कि भैया एफआईआर क्यों नहीं दर्ज कर रहे हो। आप जानते भी हैं कि पुलिस वाले एफआईआर दर्ज करने से लोगों को टरकाते रहते हैं, आम लोगों को तो छोड़िए, बड़े-बड़े लोगों को भी टरकाया जा रहा है। कांग्रेस के सांसद हैं अब्दुल खालिक, उनकी ओर से एफआईआर दर्ज कराने के लिए एक तहरीर दी गई थी 28 दिसंबर 2021 को दिसपुर में, लेकिन पुलिस ने एफआईआर दर्ज नहीं की। उसके बाद उन्होंने डीसीपी और तमाम जगह दी, जब भी एफआईआर दर्ज नहीं हुई फिर वो पहुंच गए अदालत और आज अदालत ने आदेश जारी कर दिया है। इस पूरे मामले पर अब्दुल खालिक किस तरह से रोशनी डाल रहे हैं, उन्हीं की जबानी सुन लीजिए।
और मैं खुश हूं कि गत शनिवार 5 मार्च कामरूप जिले के सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट का कोर्ट ने एक ऑर्डर दिया है, जिस ऑर्डर में कहा गया दिसपुर पुलिस स्टेशन को मुख्यमंत्री का खिलाफ केस रजिस्ट्रेशन करना होगा, केस को इन्वेस्टिगेट करना होगा, जांच करना होगा और ये जांच के प्रतिवेदन जो फाइनल रिपोर्ट वो कोर्ट को सबमिट करना होगा। शुरू से ही जुडिशियरी के ऊपर हम लोग का भरोसा था और अदालत के ये निर्देश के बाद ये भरोसा और बढ़ गया।
सुन लिया आपने अब्दुल खालिक किस तरीके से बता रहे हैं कि अदालत के आदेश पर अब एफआईआर दर्ज की गई है और अदालत ने पुलिस को भी फटकार लगाई है। अब आपके जहन में सवाल ये पैदा हो सकता है कि आखिर किस मामले में एफआईआर दर्ज की गई है। तो पहले ये खबर देखिए, ये खबर है जुलाई 2021 की। असम का दरांग जिला था, वहां पे अतिक्रमण हटाने के नाम पर पुलिस ने फायरिंग कर दी और दो मुस्लिम कम्युनिटी के लोगों को मौत के घाट उतार दिया, हत्या थी सीधी। उस पूरे मामले को लेकर असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने शर्मनाक बयान दिया और कहा कि उन्नीस सौ तिरासी में जो बवाल चल रहा था असम के अंदर, जब बाद में राजीव गांधी ने उन्नीस सौ पचासी के अंदर असम अकॉर्ड साइन किया था, असम समझौता जिसे हम लोग कहते हैं, उसी के तहत तय किया गया था कि फला तारीख तक भारत में आ चुके लोगों पर एनआरसी नहीं लागू होगा, उसके बाद वाले लोगों के लिए एनआरसी कराया जाएगा। उन्नीस सौ पचासी से पेंडिंग पड़ा हुआ वो एनआरसी सुप्रीम कोर्ट के आदेश में 2016 में शुरू हुआ और जब बाद में उसकी फाइनल रिपोर्ट आई और पता चला कि इसमें ज़्यादा हिंदू छूट गए हैं तो बीजेपी सीएए कानून ले आई और अब उसके जरिए उन्हें नागरिकता देने की कोशिश कर रही है। लेकिन मैं ना कानून पे जाना चाहता हूं, ना सुप्रीम कोर्ट के आदेश पे जाना चाहता हूं, ना इस पे जाना चाहता हूं कि अब सत्ता में बैठी हुई भाजपा उस एनआरसी को बेकार बता रही है, इस पे भी मुझे बात नहीं करनी है। मुद्दा यह है कि असम के मुख्यमंत्री ने दो लोगों के मारे जाने के बाद बयान दिया था कि जैसा उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था उसका बदला लिया गया, ये कहना था अब्दुल खालिक का। और ये कहते हुए अब्दुल खालिक ने एफआईआर दर्ज कराने के लिए तहरीर दी थी। अब अदालत के आदेश पर एफआईआर दर्ज कर ली गई है। देखना दिलचस्प होगा मुख्यमंत्री के खिलाफ जो मुख्यमंत्री की पुलिस है, क्या वो जांच कर पाएगी? क्या इस मामले की जांच अदालत को एक पुलिस को देनी चाहिए या ये मामला फिर से अदालत में जाएगा और इस मामले की जांच किसी हाई लेवल इंक्वायरी कमेटी को नहीं देनी चाहिए थी, या अदालत की कोई कमेटी बनती, कोई जज महोदय होते वो इस मामले की जांच करते। वैसे आप जानते हैं गिरफ्तारी का आधा अधिकार पुलिस के पास है, लेकिन अगर वो जांच करते हैं तो उसके बाद पुलिस ज़रूर गिरफ्तार करती है, कार्रवाई करती। देखना दिलचस्प होगा कब बयान लेने के लिए बुलाया जाता है या कब बयान लेने पुलिस उनके यहाँ पे जाती है। बहुत बड़ा घटनाक्रम साबित होने जा रहा है। लेकिन इससे पहले भी कई और एफआईआर में मुलजिम रह चुके हैं हिमंत बिस्वा शर्मा। जी हाँ, हिमंत बिस्वा शर्मा ये वो शख्स है जो पहले कांग्रेस का नेता हुआ करता था, कांग्रेस बाद में कांग्रेस को छोड़ के भाजपा में चला गया, शिक्षा मंत्री वहां बना रहा, सर्बानंद सोनोवाल मुख्यमंत्री थे, लेकिन आ, फुल फ्लैश तरीके से मुख्यमंत्री के तौर पे यही काम किया करता था। बाद में जब इस बार 2021 में चुनाव हुए तो इसको मुख्यमंत्री के तौर पे पेश किया गया और बाद में ये मुख्यमंत्री बन गया। और इसके मुख्यमंत्री बनने के बाद एक तांडव का दौर शुरू हुआ असम के अंदर। जैसे सबसे पहला तो मैंने आपके सामने इंसिडेंट वही बताया जो दरंग गांव में हुआ था। इसके अलावा और बहुत सारे इंसिडेंट किए गए, मदरसे में जो है बंद कर दिए जा रहे हैं, उनको स्कूल में बदल दिया जा रहा है, ना जाने कैसे कैसे आदेश जो है जिनके दो से ज़्यादा बच्चे हैं उनको राज्य स्तर की सुविधाओं का लाभ नहीं दिया जाएगा, प्रधानमंत्री स्तर की सुविधाओं का लाभ मिलेगा तो मिलेगा। ये तमाम चीज़ें चलती रही हैं। लेकिन सबसे अहम इसके अलावा जो है वो ये कि मिजोरम से असम की भिड़ंत हो गई थी और वहाँ मुख्यमंत्री पर, जी हाँ, असम के मुख्यमंत्री पर मिजोरम की पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली थी। वो पूरा मामला आपको याद होगा, कई लोग, कई फौजी उस घटनाक्रम में मारे गए थे। यानी कि जब से मुख्यमंत्री बने हैं आपस में अब जो है पूर्वोत्तर के राज्य वो लड़ रहे हैं। लेकिन अब जैसा कि एग्जिट पोल बता रहा है कि मणिपुर में बीजेपी की सरकार आ रही है, तो ये चीज़ें कोई मायने नहीं रखती। वैसे आप जानते ही हैं मणिपुर में भी एक बड़ा घटनाक्रम हुआ था, एक फौजी अपनी पत्नी और तमाम लोगों के साथ मौत के घाट उतार दिया गया था। आज तक उस मामले में कोई जांच नहीं हुई, कोई कार्रवाई नहीं हो पाई है, लेकिन फिर भी वहां भाजपा की सरकार बन रही है। हाल फिलहाल के एक मामले पे नजर डालें तो उत्तराखंड में जाके एक बयान दे दिया, बड़ा ही शर्मनाक बयान है हिमंत बिस्वा शर्मा का। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी पूछता है हमसे कि सर्जिकल स्ट्राइक का सबूत दो, क्या हमने कभी सबूत मांगा है कि वो राजीव गांधी की औलाद है या नहीं है? क्या अभी हमने कभी पूछा है कि उसका बाप राजीव गांधी है या नहीं है? इस तरीके का शर्मनाक बयान दिया था, जिसके बाद कांग्रेस के युवा कार्यकर्ताओं ने पूरे देश भर के अंदर प्रोटेस्ट किया और जगह जगह एफआईआर दर्ज कराई। यानी ये अब हिंदी भाषी क्षेत्र के जो भाजपाई हैं उनको छोड़कर उनसे बड़ा भाजपाई बनने की होड़ में लगे हुए हैं। और इन लोगों को भी शायद अब लग रहा है कि जितना दंगाईपना दिखाएंगे उतना बड़ा भाजपाईपना इनका उभर के सामने आएगा। उसी क्रम में संवैधानिक सीट पर बैठकर भी ये लोग शर्मनाक बयान दे रहे हैं। अभी एफआईआर दर्ज हुई है, पहले भी कहीं एफआईआर दर्ज हो चुकी है। देखना दिलचस्प होगा कि कुछ होगा क्या या बस एफआईआर दर्ज हुई, खबर छप गई, दलाल मीडिया को कोई मतलब नहीं। बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।